सारुक का ये दाव पिर्वास पर भारी पड़ेगा सारुक खान की फिल्म डंकी 22 दिसम्मर को रिलीज हो रही है इस दिन पिर्वास की सालार जिलीज होने वाली है इस साल का सबसे बड़ा क्लेश माना जा रहा है एसे में दो रोग फिर्मों की मेकर्स जोल लगा रहा है डगी की टीम हाली में एनीमल की पेडुसर से मिली थी क्यूंकि एनीमल और सालार को एक ही कंपनी डिस्टिबूट कर रही है मीटिंग काफी सकरात्मा रही अब ख़वर आई हैं कि डंकी के डिस्टिबूशन कम्पनी भी लॉक हो गई है इसे पैनमा उदर जादर जगों पर डिस्टिबूट करेंगे इसी ने जवान को भी रिज़ किया था बॉलिवोड हंगावा ने एक रिपोर्ट स्छापी है इसमें बताये गया पैनमा उदर डंकी के बितरक के रूप में फिल्म से जुड़े है जवान की एतिहासिक सपलता के बाद डंकी को पूरी देश में व्यापक रूप से रिज़ करेंगे राजकुमार हिरानी और जीव ने भी सारुक के मॉडल पूरा भरुसा जताया है क्योंकि सारुक के ही मॉडल से जवान रिज़ की गई है जैट चिलीच खुड डंकी की पेडूसर है इसलिए वो अपना पूरा जोल लगाएगी ताकि वो पचाणा जा सके पेनमा उदर ने डंकी को सालार से भी बड़ा रिज़ देने का वादा किया है सारुखान इस समय अपने पीक पर हैं वो दो बड़ी फिल्म में देकर डंकी ला रहा है इसके उलट प्रवास रादेश्याम आदिकृस जैसी बड़ी फिलॉप के बाद सालार जलीच कर रहा है ऐसे में सारुख के साथ क्लेस आसान नहीं होगा इसमें उनकी फिल्म को बहुत नुक्सान हो सकता है बॉलिवोड हंगामा के अनुसार डिस्ट्रीपूटर और ठ्रीएटर दोनों सारुख रियाने की जोड़ी के लिए उतसाहित हैं यही सालार की टीम भी टंकी से जादा स्क्रीन्स पाने का प्रयास करेंगी दरसल सारा का डिस्ट्रीबूशन अनल थडानी की एए फिल्म्स कर रही है मूवी सिर्फ हिंदी पट्टी यही रड़ भी कपूर की फिल्म एनिमल का भी डिस्ट्रीबूटर है एनिमल एक डिसमर को रिलीज होगी दंकी की मेकर्स को यह चिंता थी कि कहीं ऐसा ना हुजाए कि टीम्स से एए फिल्म स्टाट गांट कर ले और उनसे ऐसा कहा दी सिनिमा करों को एनिमल तभी अपने हाँ चलाने को मिलेगी जब वो डंकी की जगए सालार चले यानि कि सालार तभी जनवी कपूर की एनिमल भी दिखाने को मिलेगी पीछे से कई ऐसे बात होती है इसलिए डंकी मेकर्स की चिंता जायज है डंकी को सारुखान की कंपनी रेट चिलीज एंटरटेन ने पिडियोस किया है इसलिए इसके आधिकारिक एनिमल के निर्माताओं के पास पहुंचे रेट चिलीज के अथकारियों ने एनिमल के मेकर्स के पक्का करने की गुजारस की है की है कि ठीरेटर्स को परिशान ना किया जाए कहने का मतलब है कि उन्हें सालर देखाने के लिए मजबूर ना किया जाए बॉल्यवर्ट हंगामा के स्वोट्स ने बताए कि एनिमल के निर्माताओं की बात वाजिब लगी है उन्हें देर चेलिच को आस्वासन दिया है कि उनकी तरफ से ऐसा कुछ नहीं होने वाला है खेरसा होता है या नहीं यह आने वारे दिनों में साफ हो जाएगा लेकिन यह बात तैह है कि जवान की सफल्दा के बाद सारुखान की टंकी को भी फैंस देखने के लिए एकसाइट है बैसे इस ख़बार पर आप क्या कह रहे है बैसे आप इन दोनों फिल्म में किसको जादा देखना पसंद करेंगे कमेंट में जरू बताएगा अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब में किया है तो जरू सिख कर दीजिए मिलते हैं ऐसी और कमाल की वीडियो के साथ तब तक लिए जैहिंद वन्यमात्रम